सब ही खबरों से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट को पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल खबरी चौखट को और किसी भी नोटिफिकीशन को पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि हम रखते हैं चप्पे चप्पे पर नज़र हमारी ये दुनिया कई रहस्माई चीजों से भरी अक्सर इन से जुड़े कई किसे कहानिया लोगों के बीच काफी प्रचलित होते हैं इसी कड़ी में आज हम आपको बताने वाले एक ऐसी रहस्माई कुरसी के बारे में जिसको लेकर दावा किया जाता है कि उस पर जो कोई भी बैठा है वे किसी ना किसी वज़े से मारा गया है कहा जाता है कि ये कुरसी इंगलेंड या फिलेडेलफिया के एक म्यूजियम में रखी गई है इस शेयर के खौफ का अंदाजा इस बास से लगाया जा सकता है कि डर के कारण इसको जमीन से कई फिट उपर लटकाया गय इसी सिलसिले में आईए जानते हैं इस स्रापित कुरसी के बारे में जिस पर जो कोई भी बैठा है वो मारा गया है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये कुरसी थौमस बस्वी नामक एक सक्स की थी कहा जाता है कि उसकी इस पसंदीदा एर पर एक बार उसके ससुर थौमस ने ये स्राप देते हुए कहा था कि जो कोई भी इस कुरसी पर बैठने की हिमाकत करेगा उसकी मौत हो जाएगी गौरतलब बात है कि थौमस की मृत्तु के बाद भी कई लोगों ने इस बात को कमभीरता से नहीं लिया और उस कुरसी पर बैठना चाहा हाला कि चेयर बैठने के बाद कुछ ही दिनों में उनकी म्रत्तु हो गया कुछ समय बाद जब कुरसी पर बैठने वाले चार आर लोगों की म्रत्तु हो गई तो कई लोगों को इस बात का एसास हुआ कि ये कुरसी सापित हो चुकी है दियुतिये भी स्युद्ध के समय कुछ सैनिक इस चेयर पर बैठे थे। युद्ध के दोरान इन सभी सैनिकों में से एक भी जिन्दा नहीं बचा है। कहा तो ये भी जाता है कि आज भी थॉमस बसबी की आत्मा इस कुरसी में है। उसके बाद से इस चेयर को लोगों की पहुच से दूर रख दिया गया। इसे अब एक म्यूजियम में रखा गया है। इस कुरसी को डेठ चेयर के नाम से जाना जाता है। इसे लेकर लोगों के भीतर डर इतना जादा है कि वे इसे म्यूजियम में देखने से भी डरते ऐसे ही इंट्रेस्टिंग फैक्ट के लिए जूड़े रहें खबरी जॉकर से